गंगाली के कगार पर खड़े पाकेस्तां पर वर्ल बैंक ने ठोका 6 अरब डॉलर का चुरमाना, पाकेस्तां पर भारी मुसिबत वर्ल बैंक ट्रिब्नल ने लगाया 6 अरब डॉलर का फійсьकुन, आप चानती होंगे दोस्तो इसी में चुलाई में International Monetary Fund, यानि IEMF ने 6 billion dollars का loan package sanctions किया था पकिस्तान को करजे के रुप में इसका मतलब यह हो जाएगा एक हाथ लिया और दूसरे हाथ दिया वाली काहवत यहां सही बेटती है आ यह चानते हैं क्या है पूरा मामला और करते हैं case study World Bank की Tribunal Court International Center for Settlement of Investment Dispute ने बलुचिस्तान इस सितरे को डिक कदान सौधय को रद करने पर पाकिस्तान पर 5.97 करोड रुपे का चुर्बाना ठोका है जिसमें 4.8 अरब टॉलर हरचाना और 1.87 अरब टॉलर का interest यानि प्याज सामिले यह हरजाना पाकिस्तान को टेक यान कॉपर कंपनी को चुकाना होगा गंबीर आर्थिक संकट से चूजरे पाकिस्तान के लिए एक बड़ा जट का माना जा रहा है दोस्तो आपको बता दे दोस्तों वहां की सुप्रिम कोर्ट मतलब पाकिस्तान की सुप्रिम कोर्ट ने इस सवधे के करार में घड़वड़े बता कर इसे रद किये जाने के बाद टेक ऑन कमपनी ने साल दुवजा पाद इंटरनेशनल सेंटर फोर सेटलमेंट आफ इन्वेस्मेंट के पास कई थी जहां कमपनी ने ग्यार दसमलों चार तीन अरब डॉदर का दावा किया था पाकिस्तान के खिलाब 2017 में ट्रिवनल ने टेक ऑन कमपनी के पच्छ को सही करार दिया था दोस्तों लेकिन उस टाइम फाइन की जो रासी थी हरजानी के रासी थी तैय नहीं की गई थी ट्रिवनल ने बीते सुक्रवा यानि बारत जुलाई को हरजानी के रासी तैय करते हुए अपना फैसला 750 में जिया पाकिस्तान पर लगाया यह जुर्माया अब तक का सबसे बड़ा जुर्माना है अब यह जानते है क्या है पूरा मामला इसके अंदर की कहानी क्या है एक्शुल में दोस्तो टेक एन कॉपर कम्पनी ने पाकिस्तान की बलुचिस्तान परांत में रेकोड टीक में भूद बड़े पैमाने पर सोने और तामबे की खानों का पता लगाया था कम्पनी का कहना है कि वो इस इलाके में करीब 25 करोर डॉलर कर चुकी थी लेकिन अचानक 2011 में पाकिस्तान सरकार ने उसके खनन के लिए पटे को देने से मना कर दिया इसके खिलाब उसकी अप्पिल सुप्रीम कोड ने भी रद कर दिया वहीं दूसरी और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबे टेक क्यान कम्पनी के चेर्मेन बिलियम हेस ने अपने बयान में कहा उन्होंने भी अपने कानूनी बिकल्ब अभी खुले रखे है जुकने वाले नहीं है साथ ही पाकिस्तान के साथ बाचित का रास्ता भी खुला हुआ है